प्रधानमंत्री जी आज जो CAA कानून का जो विरोध कर रहे हैं, उनके अंदर मानवता समाप्त हो गई है। वोट के लालच में तुष्टिकरण के तहत यह कर रहे हैं, जो अच्छी बात नहीं है। नाराज नहीं चिराग पासवान जी, कहीं से कोई नाराज नहीं है,
कहा जा रहा कि चाचा भतीजा में काफी।
कोई नहीं, चिराग जी में कोई नाराज। और अपराधियों को जो संरक्षण मिलता था RJD और तेजस्वी जी के द्वारा, जिसके कारण ही तो नीतीश जी तबाह थे। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जो देश के साथ वादा किए थे कि हम CAA कानून लाएंगे, और उसको उन्होंने पूरा किया है। जो आज CAA कानून के खिलाफ बोल रहे हैं, उनके अंदर मानवता समाप्त हो गई। अपने पड़ोसी तीन देशों में जहां धर्म के आधार पर उनके साथ अन्याय होता था, उनकी संपत्तियां लूट ली जाती थी, जला दी जाती थी, उनकी बहू बेटियों की इज्जत लूट ली जाती थी, जबरन धर्म परिवर्तन कराए जाते थे, उनके साथ मारपीट की जाती थी, हत्या कर दी जाती थी, परिवार के सामने, बेटे के सामने, पुत्र की, पुत्र के सामने, पिता की, भाई के सामने, बहन की, बहन के सामने, भाई की। और इस तरह का जो अत्याचार अनाचार हो रहा था, जिसके कारण वह प्रताड़ित होकर भारत में शरण लेकर आ गए, उनको एक अच्छी जिंदगी देने के लिए न्याय किया है माननीय प्रधानमंत्री जी। आज जो CAA कानून का जो विरोध कर रहे हैं, उनके अंदर मानवता समाप्त हो गई है और यह वोट के लालच में तुष्टिकरण के तहत यह कर रहे हैं, जो अच्छी बात नहीं है।
बंगाल है, तमिलनाडु, केरला है, ये जैसे राज्यों में बोले कि सीए लागू नहीं होगा।
विरोध चल रहा है।
देखिए, वो जो भी हो, कोई राज्य हो, कोई पार्टी हो या कोई व्यक्ति हो, अगर इस कानून का विरोध कर रहा है, इसका मतलब है कि उसके अंदर मानवता समाप्त हो गई है और सत्ता के लालच में, वोट के लालच में, तुष्टिकरण के तहत इस प्रकार का वह विरोध कर रहे हैं।
बिहार में लागू होगा क्या?
सर, सीट बंटवारे को लेकर क्या कुछ हो रहा है? क्या
पूरे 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 देश के लिए यह कानून आया है।
सीट बंटवारे को लेकर किस तरीके से हो जाएगा?
सर एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
निश्चिंत रहिए, NDA में कहीं कुछ नहीं है, NDA एकजुट है, हम सब मिलकर लड़ेंगे और 40 की 40 सीट बिहार में जीतेंगे।
सर चिराग पासवान
चिराग पासवान नाराज चल रहे थे।
कोई नाराज नहीं है चिराग पासवान जी, कहीं से कोई नाराज नहीं है,
कहा जा रहा कि चाचा भतीजा में काफी।
कोई नहीं, चिराग जी में कोई नाराजगी है नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं।
जल्द हो जाएगा सीट बंटवारा।
हाँ हाँ, एकदम जल्द पता चल जाएगा।
चिराग पासवान और उनके जो चाचा जी हैं उनको लेकर RJD बड़ी मजा ले रही है, कह रहे हैं कि उलझन है, उठा पटक चल रहा है।
RJD क्या मजा लेगी, RJD तो ऐसे ही समाप्त हो चुकी है।
जो परिवारवाद की पार्टी है, जिसकी बुनियाद ही भ्रष्टाचार और घोटाला है, गरीबों को लूटना है, वो क्या बोलेगी?
NDA में कोई खटपट नहीं है,
कहीं कोई खटपट नहीं है, कोई खटपट नहीं है, बहुत जल्दी हो जाएगा।
बहुत जल्दी बंटवारा हो जाएगा, सीट बंटवारा।
tejashwi yadav अभी भी जो काम किए गए 17 महीनों उसका उदाहरण दे रहे हैं और कह रहे हैं कि
उसका उदाहरण दे रहे हैं, वीडियो जारी कर रहे हैं,
अच्छा, आप तेजस्वी जी के कारनामों को यह बिहार नहीं जानता है क्या? उनके अत्याचार को कौन नहीं जानता है? नफरत की राजनीति करने वाले, सिर्फ अपने परिवार के लिए गरीबों के खून चूसने वाले, उसका हक मारने वाले और हमेशा अपराधियों को संरक्षण देने वाले तेजस्वी जी क्या बोलेंगे? RJD क्या बोलेंगे?
17 महीनों का वीडियो जारी कर रहे हैं कि 17 महीनों उन्होंने क्या किया, सब कह रहे हैं कि घर घर दिखाएंगे लोगों को।
भाई 17 महीने में 17 महीने का क्या जारी करेंगे वो?
सर इधर भी
17 महीने में जो उनके कारण बिहार की विधि व्यवस्था चौपट रही है, विकास उनके कारण बाधित रही है, और अपराधियों को जो संरक्षण मिलता था RJD और तेजस्वी जी के द्वारा, जिसके कारण ही तो नीतीश जी तबाह थे और NDA में आए। और नीतीश जी बिहार का विकास चाहते थे। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो विकास की गंगा देश के गांव-गांव, घर-घर, जन-जन, शहर-शहर पहुंच रहा है, उसको बिहार में नीतीश जी को करने नहीं तेजस्वी जी देते थे। तो वो अपराधियों को संरक्षण देने वाले, लूट खसोट की राजनीति करने वाले, भ्रष्टाचार और अब परिवारवाद की नीति के तहत राजनीति करने वाले वो क्या बोलेंगे?
मुकेश सहनी का भी तेवर हाई।
चलिए, ये उन लोगों का दिमाग खराब हो गया है। सनातन का विरोध करना बहुत ही किसी भी इंडी गठबंधन के नेता का संस्कार और स्वभाव बन गया है। सनातन को गाली देना, सनातन की संस्कृति की बुनियाद पर भारत विश्वगुरु बनने जा रहा है, उसको गाली दे रहे हैं, सब वोट के लिए कर रहे हैं। ओछी राजनीति करने वाले लोग, ओछी मानसिकता के लोग सनातन को गाली दे रहे हैं।
1 अप्रैल को उपस्थित होने का आदेश दिया है कोर्ट ने, आरा कोर्ट में।
हम मामला कोर्ट में है, न्यायालय का जो फैसला आएगा सही आएगा। और सनातन को गाली देना इस सनातन की भूमि पर उन लोगों को शोभा नहीं देता।
मुकेश सहनी का भी सर तेवर हाई है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।